हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं आशीष आप सभी का वेलकम करता हूं अपने YouTube channel Young Minds Career Institute पे, जहां पर हमने स्टार्ट किया है bsc zoology के बारे में पूरा एक सीरीज़ बना रहे हैं। तो इस सीरीज़ का ये सेकंड वीडियो होने वाला है और यहाँ पे आज हम डील करने वाले हैं यूग्लीना के बारे में कि यूग्लीना का शेप क्या होता है, किस तरीके से लोकोमोशन करता है, रिप्रोडक्शन क्या हो सकता है, उसके अंदर कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करता है। बहुत सारी चीज़ें हम डील करने वाले हैं यहाँ पर आज के जो वीडियो लेक्चर है यहाँ पे डील करेंगे। तो ये जो वीडियो लेक्चर होने वाला है इसको हम छोटे-छोटे पार्ट्स में डील करेंगे सो that कि आपको भी एक बहुत ज़्यादा लंबा या बहुत लेंदी वीडियो ना मिल सके। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, डायरेक्टली मूव करते हैं इस वीडियो की तरफ, ठीक है। तो जो सबसे पहला जो आपको पॉइंट डील करना है वो हमें ये समझना है, क्योंकि ये जो पूरा हमारा RL Kotpal बुक है यहाँ पे हमें डिस्कस करना है ये इनवर्टिब्रेट्स के बारे में, ठीक है। तो उसके अंदर जो इनवर्टिब्रेट्स है सबसे पहले हम डील कर रहे हैं प्रोटोजोन्स के बारे में। प्रोटोजोन्स, तो आपको पता होगा ये जो प्रोटोजोन्स होते हैं बहुत टाइप के हो सकते हैं, बहुत प्रोटोजोन्स हैं, लेकिन हम यहाँ पर उन प्रोटोजोन्स के बारे में डील करने वाले हैं जिनके पास एक ऑर्गन होता है, एक लोकोमोटरी ऑर्गन होता है, होता है जिसको बोलते हैं फ्लैजिला, ठीक है। तो आज हम उन प्रोटोजोन्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं जिनके पास क्या है, फ्लैजिला है। प्रोटोजोन्स हैविंग, हैविंग फ्लैजिला। तो ऐसे प्रोटोजोन्स के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं जिनके पास क्या होता है, फ्लैजिला वो प्रेजेंट होता है एज अ लोकोमोटरी ऑर्गन, ठीक है। यानी फ्लैजिला की मदद से वो क्या कर सकते हैं, मोशन कर सकते हैं, मूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो जनरली ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके पास फ्लैजिला होता है एज अ लोकोमोटरी ऑर्गन, ऐसे ऑर्गेनिज्म या ऐसे प्रोटोजोन्स को हम एक सुपर क्लास, सुपर क्लास जिसको बोलते हैं matigophora, इसको क्या बोलेंगे, matigophora. तो matigophora सुपर क्लास या फिर बोल सकते हैं फ्लैजिलेटा या फ्लैजिलेटा, इसके अंदर रखते हैं। यानी ऐसे प्रोटोजोन्स जिनके पास जो लोकोमोटरी ऑर्गन है, लोकोमोटरी ऑर्गन क्या है, लोकोमोटरी का मतलब कि ऐसा ऑर्गन जो लोकोमोशन में यानी बॉडी के मूवमेंट में हेल्प करता है, ऐसा प्रोटोजोन जिसके पास लोकोमोटरी ऑर्गन फ्लैजिला होता है उनको हम प्लेस करते हैं एक सुपर क्लास जिसको बोलते हैं matigophora या फिर फ्लैजिलेटा बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फ्लैजिलेटा रखने वाले जो ऑर्गेनिज्म है, जो प्रोटोजोन्स है, उनको हम फर्दर दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। ऐसे ऑर्गेनिज्म या ऐसे फ्लैजिला बियरिंग ऑर्गेनिज्म जो ऑटोट्रॉपिक हैं, ठीक है, जिनके अंदर क्या है, फोटोसिंथेसिस हो सकते हैं। तो जिनके अंदर फोटोसिंथेसिस हो सकता है उसको हम अगेन दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो लेट्स से कि मैंने यहाँ पे लिखा matigophora matigophora, ठीक है। matigophora का मतलब क्या है? Flagella bearing organism. अब ये जो matigophora है ये दो टाइप के हो सकते हैं, यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि ऑटोट्रॉपिक हो या फिर जिनके अंदर फोटोसिंथेसिस हो, हो सके। तो जिनके अंदर फोटोसिंथेसिस हो सकता है उनको बोलते हैं फाइटो, फाइटोफ्लैजिलेटा, यानी उनको हम कहाँ रखते हैं? फाइटोफ्लैजिलेटा के अंदर। और जिन, जिनके अंदर फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता उनको रखते हैं हम जू फ्लैजिलेटा में। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा? सबसे पहले भी हमने सिंपल बेसिक चीज स्टार्ट की कि प्रोटोजोन्स क्या हैं। ऐसे प्रोटोजोन जिनके पास फ्लैजिला होता है उनको हम सुपर क्लास matigophora या फ्लैजिलेटा में रखते हैं। ये जो matigophora के अंदर हम दो सब क्लासेस हमने डील किए हैं कि ऐसे फ्लैजिलेट्स जो अपना फूड फोटोसिंथेसिस के थ्रू प्रिपेयर करते हैं, यानी जिनके अंदर फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड का प्रिपरेशन होता है उनको बोलते हैं फाइटोफ्लैजिलेट्स। अब क्योंकि इनके फोटोसिंथेसिस के थ्रू होता है तो ये क्या होते हैं? ऑटोट्रॉप्स होते हैं। ये क्या होंगे? ऑटोट्रॉप्स। ऑटोट्रॉप्स का मतलब क्या होता है? ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर कौन सा प्रोसेस चल रहा हो? फोटोसिंथेसिस चल रहा हो, यानी इनके पास क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है जो लाइट को ट्रैप करने में हेल्प करता है, लाइट ट्रैप करके फिर ये फोटोसिंथेसिस करते हैं। जू फ्लैजिलेटा का मतलब क्या होता है? ये हेटेरोट्रॉप्स होते हैं। ये क्या होंगे आपके? हेटेरोट्रॉप्स होते हैं। हेटेरोट्रॉप्स का मतलब क्या है? ये अदर ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड रहते हैं, depends on, depends on other organism, other organism for food, for food. तो ये क्या है? दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड रहते हैं फूड के लिए, ठीक है। तो यहाँ तक आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। अभी तक हमने क्या देखा? प्रोटोजोन्स, प्रोटोजोन्स को दो पार्ट में डिवाइड किया गया। सिंपल matigophora जो फ्लैजिला बियरिंग है उसको फिर फर्दर दो पार्ट में डिवाइड किया, फाइटोफ्लैजिलेट्स और जू फ्लैजिलेट्स। फाइटोफ्लैजिलेट्स ऐसे प्रोटोजोन्स या फिर बोल सकते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर क्या है आपका फोटोसिंथेसिस हो रहा हो, यानी जो फूड है अपना वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू वो प्रिपेयर करते हैं। जू फ्लैजिलेट्स जिनके अंदर क्या हो, जो हेटेरोट्रॉप्स होते हैं जो दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड रहते हैं अपने फूड के लिए। तो यहाँ तक चीजें समझ में आ गई होंगी। तो ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं, ये जो डायग्राम है ये हमारा euglena का है। जनरली हमारे यहाँ पे जनरली 800 वैरायटी euglena की मिलती है, लेकिन उसमें से जो सबसे ज़्यादा स्टडी के लिए यूज किया जाता है वो है हमारा euglena viridis. जो euglena viridis, इसका मतलब होता है कि ये विरिडियस का तो सिंपल मतलब होता है ग्रीन, ठीक है, और euglena का मतलब होता है कि eye shape photo receptive structure present हो, यानी यहाँ पे लाइट को रिसेप्ट करने के लिए क्या होता है, फोटोसिंथेटिक स्ट्रक्चर होता है, जिसका जो स्ट्रक्चर होता है वो आईबॉल की तरह होता है। जो यहाँ पे स्टिग्मा आप देख पा रहे हैं, ये स्टिग्मा क्या है, फोटो रिसेप्टिव ऑर्गन होता है, इसी के थ्रू वो क्या है, फोटो को रिसेप्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ तक ये बेसिक चीज थी। तो अब हम डिटेल करने वाले हैं euglena viridis के बारे में। तो ये जो नेक्स्ट स्लाइड है, इस नेक्स्ट स्लाइड के अंदर मैंने क्या कर रखा है, पूरा यूग्लीना को ड्रॉ कर रखा है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक एक स्ट्रक्चर के बारे में डील करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले जो हम स्ट्रक्चर डील करेंगे वो उसके शेप से लेके स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम शेप की बात करें कि शेप क्या होता है यूग्लीना का, ठीक है। तो अगर शेप की बात करें तो आपको शेप कैसा दिख रहा है, आप देख रहे हो ऊपर की तरफ ये क्या है, थोड़ा राउंडेड होता है, ठीक है। ऊपर क्या है, राउंडेड है, यानी जो अपर पार्ट है इसका, अपर क्या है, राउंडेड है, ये राउंडेड है एंड ब्लंट है। ब्लंट का मतलब कि इस तरीके से में शार्प एजेस नहीं है, ये ब्लंट है। तो अपर वाला पार्ट क्या है, राउंड है। मिड वाला पार्ट अगर आप देख रहे हो, ये तो मिड वाला पार्ट क्या है, अपर और लोअर के कंपैरिजन में ये क्या है, थोड़ा वाइड है। तो मिड वाला अगर हम पार्ट देखें, मिड रीजन, तो मिड वाला पार्ट आपको कैसा दिख रहा है, वाइडर दिखता है। ये कैसा है, वाइडर होगा, ठीक है, यानी ऊपर और नीचे के कंपैरिजन में थोड़ा वाइड होगा। और लोअर पार्ट अगर देखें इसका, ठीक है, लोअर पार्ट कैसा होता है, बिल्कुल टैपर्ड होता है, यानी एकदम पैना सा होता है। ये स्ट्रक्चर कैसा है, बिल्कुल टैपर्ड है। तो अगर हमने ये स्ट्रक्चर देखा तो स्ट्रक्चर का शेप मुझे कैसा दिखा कि अपर के साइड ये थोड़ा राउंडेड है, ब्लंट एंड है इसके अंदर, और लोअर एंड कैसा है इसका, शार्प एंड पॉइंटेड है ये, ठीक है। बीच वाला एंड क्या है, थोड़ा सा वाइडर है। तो ये शेप आपको यहाँ पर ये चीजें समझ में आ गई होंगी। उसके बाद हम देखें तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो आप यूग्लीना देख रहे हो, यूग्लीना के ऊपर एक थिन इलास्टिक लेयरिंग होती है, थिन इलास्टिक लेयरिंग होगी, जिसको हम क्या बोलते हैं, पेलिकल बोलते हैं। ये क्या है, पेलिकल होता है। पेलिकल एक टाइप का प्रोटीन है, इसके अंदर सेल्यूलोज प्रेजेंट नहीं होता, ये क्या है, सिंपली प्रोटीन है। तो क्योंकि ये सिंपली प्रोटीन है इसलिए सेल वॉल से रिजेंबल नहीं करता। और पेलिकल क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नीचे प्रेजेंट होता है, यानी पेलिकल के ऊपर क्या होगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के जस्ट नीचे पेलिकल होता है। तो पेलिकल क्या एक प्रोटीनियस स्ट्रक्चर है, ठीक है। अगर हम पेलिकल्स की बात करें तो पेलिकल क्या है, छोटे-छोटे स्ट्रिप्स, इस तरीके से छोटे-छोटे स्ट्रिप्स से मिलके बनते हैं इस तरीके से। और ये जो छोटे-छोटे स्ट्रिप्स हैं ये पूरे के पूरे आपको यूग्लीना के ऊपर दिख रहे हैं। ये जो छोटे-छोटे स्ट्रिप्स आप देख पा रहे हो, ये सारे स्ट्रिप्स, ये क्या है, पेलिकल के स्ट्रिप्स हैं, ठीक है। अब ये जो स्ट्रिप्स हैं, अगर हम इसको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो ये जो स्ट्रिप्स, स्ट्रिप्स हैं छोटे-छोटे इस तरीके से फाइबर जैसे स्ट्रक्चर से मिलकर बनते हैं। और इस फाइबर के अंदर क्या होता है, ये जो अंदर की तरफ जो घुस-, जो डिप्रेशन है इसको बोलते हैं ग्रूव, ग्रूव, और ये जो बाहर वाला है इसको बोलते हैं रिजेस। इसको क्या बोलते हैं? रिजेस। तो अगर मैं एक यहाँ पे पेलिकल की बात करूँ या एक फाइबर की बात करूँ तो इसके अंदर क्या होंगे, बहुत सारे ग्रूव्स एंड रिजेस होंगे। ये आपस में एक दूसरे को इंटरलॉकिंग फैशन में होता है, यानी ग्रूव के अंदर क्या है, रिज इस तरीके से फंसे हुए होते हैं यहाँ पे इस तरीके से। तो ये क्या है, पूरे के पूरे बॉडी पे इस तरीके से प्रेजेंट होते हैं। अगर हम इसको कंपाउंड माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो इस तरीके से एकदम एक सिंपल सी लाइनिंग दिखने स्टार्ट हो जाती है, और इन लाइनिंग को हम बोलते हैं mynonemes. ये आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा है। इन छोटी छोटी लाइनिंग्स को हम क्या बोलते हैं, mynonemes बोलते हैं। ये जो ये mynonemes बेसिकली है, बेसिकली क्या है, ये पेलिकल है, पेलिकल का फाइब्रस स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये तो हो गया आपका मायोनीम। अब ये जो आपका पूरा पेलिकल है ये पूरे बॉडी पे प्रेजेंट होता है, बट ये जो एंटीरियर वाले पार्ट में ये छोटा सा आप जो गड्ढा देख रहे हैं, ये इस तरीके से सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर दिखते हैं, इसको हम बोलते हैं रिजर्वायर। इसको क्या बोलते हैं, जो खाली सा स्ट्रक्चर है ये बड़ा सा, इसको बोलते हैं रिजर्वायर। तो इस रिजर्वायर के अंदर आपका पेलिकल एब्सेंट होता है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। Pellicle is absent in reservoir, pellicle is absent, absent in reservoir. Reservoir में ये एब्सेंट होता है आपका, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब ये जो पेलिकल के अंदर ये जो आप ये देख रहे हो ये रिजर्वायर, रिजर्वायर के अंदर पेलिकल एब्सेंट होता है, तो सिर्फ और सिर्फ क्या प्रेजेंट होगा यहाँ पे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगा। अब इस पेलिकल के अंदर ये छोटा सा आप देख रहे हो ये कैनाल बना हुआ है, इस कैनाल को, ये जो छोटा सा कैनाल है, ये जो पतला सा कैनाल है, नैरो कैनाल है, इसको क्या बोलते हैं, साइटोफेरिंग्स बोलते हैं। अब इसी कैनाल के अंदर ये जो बड़ा सा ग्रूव देख रहे हो, ये बड़ा सा, इसको बोल दिया हमने क्या, रिजर्वायर बोल दिया। अब इस रिजर्वायर के अंदर से ही क्या होता है, आपका फ्लैजिला निकलता है। इस रिजर्वायर के अंदर से क्या निकल रहा है, फ्लैजिला, फ्लैजिला निकल रहा है। और ये जो फ्लैजिला सिर्फ एक नहीं होता, एक फ्लैजिला बड़ा होता है और एक छोटा सा फ्लैजिला होता है। और ये दोनों फ्लैजिला जिस पॉइंट से ओरिजिनेट होते हैं, यहाँ पे जो दो पॉइंट है, मैं कलर चेंज करके आपको दिखाता हूँ। ये जो आप दो पॉइंट्स देख पा रहे हो जहां से फ्लैजिला ओरिजिनेट हो रहे हैं, ये, ये दो पॉइंट, इन दो पॉइंट्स को हम बोलते हैं blepharoblast, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, blepharoblast बोलते हैं, ठीक है। यहाँ तक चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। अगर फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट जरूर करें, ठीक है। तो ये जहां से ये फ्लैजिला ओरिजिनेट होंगी, इस पॉइंट को हम क्या बोल रहे हैं, blepharoblast बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहां से आपको ये ओरिजिनेट होती है। वही यहाँ पर एक नया स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा होगा। ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो रिजर्वायर है, रिजर्वायर के बगल में इस तरीके का ये जो राउंडेड स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं वैक्यूल, ठीक है। ये बड़ा वैक्यूल है और इसके जस्ट नीचे नीचे क्या है, छोटे स्मॉल वैक्यूल्स होते हैं। एक लार्ज वैक्यूल होगा और छोटे छोटे वैक्यूल्स होंगे। तो वैक्यूल्स का बेसिकली काम क्या होता है, ये ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करता है। ये किसमें हेल्प करता है, ऑस्मो ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करता है। So what does it mean? Osmoregulation का मतलब क्या होता है? बॉडी के अंदर सॉल्ट की कंसंट्रेशन को मेंटेन करके रखना ही क्या कहलाता है, ऑस्मो रेगुलेशन करता है। तो बॉडी में ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है ये क्या करता है, ये वाटर को या तो बाहर निकलता है, बाहर निकालने के काम आता है। ये क्या करेगा, यहाँ पे जो भी वाटर है ये इसको साइटोफेरिंग्स के अंदर डाल देता है और साइटोफेरिंग्स से ये बॉडी के बाहर चला जाता है। तो ये यूग्लीना में इस तरीके से होता है। ये जो छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है ये भी फ्यूज होके इसके थ्रू बाहर ही चले जाते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यूग्लीना की बात करूं, ठीक है, तो यूग्लीना बेसिकली प्लांट्स और एनिमल्स के बीच का कनेक्टिंग लिंक है, ठीक है। ये क्या है, plants plus animals, plants and animals के बीच का क्या है, ये कनेक्टिंग लिंक है, ये एक कनेक्टिंग लिंक है। अब ऐसा क्यों, कनेक्टिंग लिंक क्यों है? क्योंकि इसके अंदर प्लांट लाइक कैरेक्टर भी देखने को मिलते हैं और एनिमल लाइक कैरेक्टर भी देखने को मिलते हैं। लेट्स से कि यहाँ पर अगर लाइट अवेलेबल है, यूग्लीना के पास सफिशिएंट लाइट अवेलेबल है, तो ये क्या करेगा, लाइट के प्रेजेंस में फोटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन करेगा, या सिंपल बोले कि फोटोसिंथेसिस करेगा। और जैसी लाइट इसके पास अनअवेलेबल है तब वो क्या करेगा, हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन स्टार्ट कर देता है। तो इसके अंदर दोनों तरीके का न्यूट्रिशन होता है, होता है both type of nutrition, both type of nutrition. यहाँ पर दोनों टाइप का न्यूट्रिशन होता है। कौन कौन सा, फोटोट्रॉपिक या बोल सकते हैं ऑटोट्रॉपिक, ठीक है। फोटोसिंथेसिस भी करता है इसके अंदर। फोटोसिंथेसिस का मतलब क्या है, ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन है। और साथ के साथ जब लाइट एब्सेंट होता है तो ये हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन करता है, तब ये हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन करता है। तो यहाँ तक आपको चीज़ें थोड़ी बहुत समझ में आ रही होंगी। अगर डाउट आ रहा है, आपको चीज़ें समझ नहीं पा रहे हो, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। अब यहाँ पर एक ये जो बड़ा सा आप स्ट्रक्चर देख रहे हो, इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं फ्लैजिला। अब फ्लैजिला क्या होता है, यूग्लीना के अंदर एक प्राइमरी प्राइम ऑर्गन बोल सकते हैं, क्योंकि यही ऑर्गन क्या है, लोकोमोशन में हेल्प करता है। फ्लैजिला की मदद से ही यूग्लीना क्या है, एक जगह से दूसरे जगह जाने में अपने आप को मोशन में हेल्प करवा पाता है, ठीक है। अब ये फ्लैजिला क्या होता है, अगर फ्लैजिला की बात करें, अगर इसके अंदर का स्ट्रक्चर की बात करें, तो इसके अंदर क्या होता है, एक्सोनीम प्रेजेंट होता है। या सिंपल बोले कि जनरली यहाँ पे जो फाइबर्स हैं, ठीक है, अगर मैं लेट से कि इसका यहाँ पे ट्रांसवर्स सेक्शन काटता हूँ, तो ट्रांसवर्स सेक्शन काटने में यहाँ पे मुझे फाइबर्स का कुछ अरेंजमेंट दिखता है, जहाँ पे नाइन पेरिफेरल फाइबर प्रेजेंट होते हैं डिप्लॉयड स्ट्रक्चर में, इस तरीके से डबल डबल के पेयर में प्रेजेंट होते हैं और सेंटर में दो फाइबर प्रेजेंट होते हैं। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो, अगर इसका ट्रांसवर्स सेक्शन काटता हूँ तो, ठीक है।
उसके बाद अगर अंदर की बात करते हैं, अंदर अगर मेन अगर बॉडी की बात करते हैं तो यूग्लीना के अंदर जो बाहर वाला पार्ट होता है, बाहर वाले पार्ट को बोलते हैं एक्टोप्लाज्म, यानी साइटोप्लाज्म के जो सबसे पेरिफेरल वाला पार्ट होता है, यानी जो सरफेस के, के पास जो पार्ट होता है उसको हम बोलते हैं एक्टोप्लाज्म। और इस एक्टोप्लाज्म के अंदर जनरली क्या होता है, म्यूकस सिक्रीटिंग सेल्स प्रेजेंट होते हैं, यानी ये कुछ ना कुछ सिक्रीट करते रहते हैं। और जो मेन आपके सेल ऑर्गेनल्स होते हैं वो आपके कहाँ प्रेजेंट होते हैं, एंडोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है, जो अंदर की तरफ होता है। इसके अंदर क्या होगा, एक बड़ा सा न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, साथ के साथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और दूसरे सेल ऑर्गेनल यहाँ पे प्रेजेंट होता है। साथ के साथ जब ये फोटोसिंथेसिस करता है तो फोटोसिंथेसिस करने के बाद जो भी फूड बनाता है वो क्या है, पैरामाइलिन के फॉर्म में ये स्टोर कर लेता है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट ऑब्वियसली बात है प्रेजेंट होगा, क्यों, क्लोरोप्लास्ट का काम क्या होता है, फोटोसिंथेसिस में हेल्प करना, ये लाइट को ट्रैप करता है, साथ के साथ क्या कर रहा है, फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है। तो यहाँ तक चीज़ें मुझे लगता है आपको क्लियर हो जानी चाहिए। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ पे यूग्लीना के लोकोमोशन से बात करेंगे, क्योंकि लोकोमोशन पे क्वेश्चन बहुत बनता है। तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिए मेरा, जिसमें हम यूग्लीना के लोकोमोशन के बारे में बात करते हैं। तो ये क्या था, ये बेसिक हमारा पूरा था यूग्लीना के बारे में। तो हमने अभी तक क्या पढ़ा, एक बार रिकॉल कर देता हूँ। हमने पढ़ा यूग्लीना, ठीक है। यूग्लीना क्या होता है, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर फोटोट्रॉपिक और हेटेरोट्रॉपिक दोनों टाइप का न्यूट्रिशन प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से हम इसको कनेक्टिंग लिंक बोल रहे हैं प्लांट और एनिमल्स के बीच का, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमने ब्लिफेरोप्लास्ट बताया। ब्लिफेरोब्लास्ट क्या होता है, जहाँ से जनरली दोनों ये दो फ्लैजिला जहाँ से कनेक्ट होते हैं, ठीक है। पैरामाइलिन ग्रेन्यूल क्या है, स्टोर्ड फूड होता है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट लाइट ट्रैप करने का काम होता है। एक्टोप्लाज्म पेरिफेरल साइटोप्लाज्म होता है, जिसके अंदर माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होता है, जो कुछ ना कुछ टाइप का सिक्रीशन यहाँ पे सिक्रीट करता रहता है। एंडोप्लाज्म के अंदर मेन सेल ऑर्गेनल होता है। mynonemes क्या कहलाते हैं, पेलिकल्स के जो फाइबर्स होते हैं उनको mynonemes कहते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का काम होता है ऑस्मो रेगुलेशन करने में, ठीक है। साइटोफेरिंग्स बेसिकली माउथ की तरफ वर्क करता है, बट ये यहाँ पे फूड इसके थ्रू इंजेस्ट नहीं करता, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी आज की क्लास में। हमने सिर्फ यूग्लीना के बेसिक स्ट्रक्चर्स के बारे में डिटेल किया। नेक्स्ट क्लास में हम डिटेल करेंगे क्या, लोकोमोशन ऑफ यूग्लीना, कि यूग्लीना के अंदर कैसे लोकोमोशन होता है, देन फिर रिप्रोडक्शन डील करेंगे, ठीक है, इंसिस्टमेंट डील करेंगे। ये सब चीज़ें क्या है नेक्स्ट वीडियो में डील करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर से लाइक, सब्सक्राइब और शेयर तो जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone.